हेलो बच्चों, गणित की कक्षा में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। बच्चों, पिछली वीडियो में आपने मापक की सहायता से लंबाई ज्ञात करना सीखा। साथ ही आपने सीखा कि सेंटीमीटर, मीटर तथा किलोमीटर में क्या संबंध होता है। आपने जाना कि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं तथा एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं। बच्चों, आज की वीडियो में भी हम इसी से संबंधित कुछ प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। बच्चों, हमें एक सरल रेखा या एक सीधी लाइन दी है जिसकी लंबाई हमें मालूम नहीं है। हमें इस लाइन से एक सेंटीमीटर लंबी लाइन खींचनी है। बच्चों, सबसे पहले हम मापक की सहायता से देखेंगे कि दी गई लाइन कितनी लंबी है। उसी तरह से हम मापक के उस हिस्से को जहां पर शून्य लिखा है, इस लाइन के एक सिरे पर रखेंगे तथा देखेंगे कि दूसरे सिरे तक कुल कितनी लंबाई होती है। जैसा कि हम मापक की सहायता से देख सकते हैं कि दी गई लाइन की लंबाई पांच सेंटीमीटर है। लेकिन बच्चों, हमें एक और लाइन खींचनी है जो इस लाइन से एक सेंटीमीटर ज्यादा है, यानी कि पांच जमा एक बराबर है छह सेंटीमीटर। यानी बच्चों, हमें छह सेंटीमीटर लंबी एक लाइन खींचनी है जिसे हम मापक की सहायता से इस तरह से खींच सकते हैं। चलिए बच्चों, इसी तरह से एक और प्रश्न देखते हैं। हमें एक लाइन दी है तथा हमें इस लाइन से एक सेंटीमीटर छोटी रेखा खींचनी है। बच्चों, मापक की सहायता से हम इसे भी वैसे ही माप लेंगे, जिसे मापकर हमें मालूम हुआ कि दी गई रेखा चार सेंटीमीटर लंबी है। तो इससे एक सेंटीमीटर छोटी लाइन यानी कि चार माइनस एक बराबर है तीन सेंटीमीटर। तो बच्चों, हम मापक की सहायता से तीन सेंटीमीटर लाइन खींचेंगे। बच्चों, इसी तरह के कुछ प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ संख्या चौदह पर दिए हैं, जहां पर आपको एक चित्र दिया है। एक चित्र में एक गुड़िया है। इस गुड़िया का केवल एक हाथ है। आपको कहा गया है कि इसके दाएं हाथ को बाएं हाथ से एक सेंटीमीटर लंबा बनाओ। यानी कि बच्चों, आपको इस गुड़िया के बाएं हाथ को मापना है।
तथा बाएँ हाथ की लंबाई जितनी होगी उससे एक सेंटीमीटर लंबी या उसमें एक सेंटीमीटर को जोड़कर आप इसका दायां हाथ बनाएँगे। उदाहरण के लिए यदि इसका बायां हाथ दो सेंटीमीटर है तो इसका दायां हाथ बनाएँगे आप तीन सेंटीमीटर। इसी तरह से बच्चों एक और प्रश्न दिया है, आपके पास एक कप दिया है। बच्चों आपको इस कप से एक सेंटीमीटर छोटा कप बनाना है। बच्चों इस कप की लंबाई या इस कप की ऊंचाई लगभग चार सेंटीमीटर होगी, यानी आपको इससे एक सेंटीमीटर छोटा कप यानी कि ऐसा कप बनाना है जिसकी ऊंचाई तीन सेंटीमीटर होगी। बच्चों इसी तरह से आप बाकी दिए प्रश्नों को भी हल करने का प्रयास करें। बच्चों आपने दो बिंदुओं के बीच में दूरी ज्ञात करना सीख लिया, साथ ही आपने सरल रेखाओं की लंबाई मापना सीख लिया है। बच्चों अब हम बात करेंगे स्वयं की, यानी अब हम अपने आप की लंबाई को मापेंगे। बच्चों आप में से बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे कि हमारे माप की लंबाई के बराबर मापक तो हमारे घर में नहीं है, लेकिन बच्चों आपके ज्योमेट्री बॉक्स में रखे 15 सेंटीमीटर लंबे मापक की सहायता से ही आप अपने आप को माप सकते हैं। इसका सरल सा उपाय है कि अपने आप को पहले सिर से पैर तक एक धागे की सहायता से मापिए तथा बाद में उस धागे को उस 15 सेंटीमीटर लंबे मापक की सहायता से मापिए। बच्चों इस तरह से आप अपने आप की लंबाई ज्ञात कर सकते हैं। बच्चों इसी तरह से आप अपने घर के प्रत्येक सदस्यों की लंबाई को ज्ञात कीजिए तथा जानने का प्रयास कीजिए कि आपके घर में कौन सबसे लंबा है तथा कौन सबसे छोटा है। साथ ही ज्ञात करने का प्रयास कीजिए कि आपके घर के सबसे लंबे व्यक्ति तथा आपके घर के सबसे छोटे व्यक्ति की लंबाई में कितना अंतर है। चलिए बच्चों झुम्पा की बात करते हैं। झुम्पा ने एक बार विश्व के बहुत लंबे व्यक्तियों की सूची को पढ़ा। उनमें से एक व्यक्ति 272 सेंटीमीटर लंबा था। वह झुम्पा की लंबाई से दो गुना था। बच्चों क्या आप बता सकते हैं कि झुम्पा की लंबाई कितनी थी? चलिए बच्चों समझने का प्रयास करते हैं।
वह व्यक्ति झुम्पा की लंबाई से दो गुना था। यानी बच्चों, झुम्पा की लंबाई उस व्यक्ति की लंबाई की आधी थी। यानी यदि हमें झुम्पा की लंबाई को ज्ञात करना है तो हम करेंगे उस व्यक्ति की लंबाई भाग दो, यानी कि दो सौ बहत्तर भाग दो, जो कि बराबर होगा एक सौ छत्तीस। यानी कि बच्चों, झुम्पा की लंबाई 136 सेंटीमीटर है। बच्चों, आपकी लंबाई कितनी है? आप अपनी लंबाई के अनुसार अंदाजा लगाने का प्रयास कीजिए कि वह व्यक्ति कितना लंबा होगा। चलिए बच्चों, अकबर तथा बीरबल की बात करते हैं। बच्चों, आपने अकबर तथा बीरबल का नाम अवश्य सुना होगा। अकबर राजा थे तथा बीरबल उसके मंत्री थे। अकबर हमेशा मुश्किल मुश्किल सवाल बीरबल से पूछा करते थे, लेकिन बीरबल अपनी चतुराई से उन सभी प्रश्नों को आसानी से हल कर देते थे। एक बार अकबर ने जमीन पर एक लाइन खींची तथा बीरबल को कहा कि इस लाइन को बिना मिटाए छोटा कर दो। बड़ी विकट स्थिति थी। एक ऐसी लाइन जिसे मिटाना नहीं है, वो छोटी कैसी हो पाएगी? लेकिन बच्चों, बीरबल ने कहा कि महाराज, मैं बिना इस लाइन को मिटाई से छोटा कर दूंगा। बीरबल ने उस लाइन के साथ ही एक और लाइन खींची जो कि अकबर द्वारा खींची गई लाइन से लंबी थी। फिर उसने अकबर से पूछा, महाराज, जो मैंने लाइन खींची वो कैसी है? अकबर ने कहा कि बीरबल, जो तुमने लाइन खींची वह लंबी है, और महाराज, जो आपने लाइन खींची वह कैसी है? तो अकबर ने कहा कि जो मैंने लाइन खींची है वह छोटी है। तो बच्चों, इस तरह से बीरबल ने अपनी समझदारी से अकबर को यह कहने पर विवश कर दिया कि मेरे द्वारा खींची गई लाइन छोटी है। बच्चों, इस तरह से बीरबल ने बिना उस लाइन को मिटाए उसे छोटा कर दिया।